सुंदरनगर से अभिषेक ठाकुर, दरंग से पूर्ण ठाकुर, बंजार से हितेश्वर सिंह, कुल्लू से अरुण शर्मा के अलावा बड़े नामों की बात करें तो प्रकाश चौधरी की हाल ही में आम आदमी पार्टी से चंडीगढ़ में बैठक। इसी के साथ मंडी सदर से विधायक अनिल शर्मा का रात्रि भोज और ठाकुर महेंद्र सिंह का लगातार संपर्क साधना। पूर्व मंत्री मेजर मनकोटिया के साथ आम आदमी पार्टी की मुलाकात चर्चा में है। एक और हिमाचल प्रदेश में छह तारीख को आम आदमी पार्टी की बड़ी रैली मंडी में प्रस्तावित है और उसी दिन भाजपा का स्थापना दिवस भी है। इसके लिए बीजेपी ने बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन आम आदमी पार्टी में ना हो, इसके लिए विधानसभा स्तर पर कार्यक्रम रखे हैं। लेकिन कांग्रेस पार्टी के अंदर खाते की लड़ाई ही इतनी बड़ी है कि कार्यक्रम तो दूर की बात, आपसी मतभेद भी पार्टी के लोग इतनी बुरी स्थिति में अभी तक नहीं भुला पाए हैं और लगातार एक दूसरे के खिलाफ तलवारें खींचकर खड़े हैं। हाथ में चाहे वोट हो या ना हो, वे अलग बात है और इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, पद मेरे पास रहना चाहिए, जरूरी है पार्टी हार जाए कोई फर्क नहीं। प्रदेश में अगर हम आम आदमी पार्टी की बात करें तो अभी तक अधिकतर जो छोटे लेवल के लोग पार्टियां छोड़कर गए हैं उसमें कांग्रेस और बीजेपी के लोग लगातार जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के अधिक और लगातार इन लोगों का पलायन कांग्रेस से आम आदमी पार्टी में जारी है। हालांकि आम आदमी पार्टी ने अब ये स्पष्ट कर दिया है कि टिकट का आवंटन पूरी तरह से सर्वे के आधार पर किया जाता है और अभी भी जो व्यक्ति पार्टी के अंदर आ रहा है उसे टिकट मिलेगा, ऐसी कोई स्थिति नहीं है। अब हम 6 तारीख की रैली की बात करेंगे, उसमें फिलहाल आम आदमी पार्टी के सूत्रों की माने तो सिर्फ एक ही लाइन पर पार्टी काम कर रही है कि बड़ी रैली हो और बहुत बड़ी सफलता के साथ प्रदेश के किसी बड़े चेहरे का इस रैली में आम आदमी पार्टी में शामिल होने का काम हो जाए। लेकिन फिलहाल पार्टी के लिए मुसीबत ये है कि कोई भी प्रदेश स्तरीय चेहरा इस समय पार्टी में जाने का नाम नहीं ले रहा, या यूं कहें कि वेट एंड वॉच की स्थिति में दोनों ही दलों के कद्दावर नेता हैं और ये दोनों नेता किसी भी तरह अभी जोखिम आम आदमी पार्टी को ज्वाइन करने का नहीं लेना चाहते। इतना ज़रूर है कि कुछ नाम चले थे जिसमें ठाकुर महेंद्र सिंह का नाम था, जो कि बार-बार प्रमुखता से लिया जा रहा था कि वो आम आदमी पार्टी में जा रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई संकेत उनकी तरफ से नहीं निकल कर आया है। इसी तरह अगर हम दूसरे नामों की बात करें तो मंडी से जिलाध्यक्ष प्रकाश चौधरी का नाम भी इसी सूची में है कि वे भी आम आदमी पार्टी का दामन थाम सकते हैं, लेकिन कोई कंफर्मेशन इन दोनों नामों को लेकर अभी ना तो आम आदमी पार्टी की तरफ से निकल कर आई है और ना ही इन दोनों राजनीतिक दलों से। इसी के आधार पर अगर हम आम आदमी पार्टी में ज्वाइन होने वाले लोगों की बात करें तो लगभग माना जा रहा है कि सुंदरनगर से बीजेपी के पूर्व मंत्री ठाकुर रूप सिंह का बेटा अभिषेक ठाकुर आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर सकता है। इसी तरह पूर्व सांसद और पूर्व मंत्री महेश्वर सिंह का बेटा हितेश्वर भी आम आदमी पार्टी में जा सकता है। इसी के साथ अरुण शर्मा जो कुल्लू से हैं, एप्पल वैली के नाम से उनकी मशहूरी है, उनका भी नाम आम आदमी पार्टी की सूची में बताया जा रहा है।
दरंग से पूर्ण ठाकुर का नाम भी आम आदमी पार्टी की सूची में बताया जा रहा है कि छह तारीख को ये सभी लोग आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। इसी तरह से अरविंद केजरीवाल लगातार हिमाचल प्रदेश की तरफ नजर टिकाए हुए हैं, लेकिन हिमाचल की समस्या केजरीवाल के लिए यह है कि पंजाब में जिस तरह से विदेशी फंडिंग की बात कही गई है आम आदमी पार्टी के लिए, उसी के साथ जहरीले भाषण किसान आंदोलन के दौरान दिए गए और उस आंदोलन में अधिकतर किसान जो थे वो पंजाब से आए थे। इन सब सवालों के ऊपर अरविंद केजरीवाल क्या कहेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश के दौरे पर जब केजरीवाल आएंगे तो हिमाचल शांतिप्रिय प्रदेश है और उन्हें इन सवालों का जवाब देना पड़ेगा। इसी के साथ आम आदमी पार्टी सरकार का गठन जब पंजाब में हुआ, उसके बाद किसानों पर लाठीचार्ज भी हुआ, इसी के साथ गौ हत्या भी वहां पर हुई, जिसको लेकर मीडिया में बड़ा बवाल भी होता है। लेकिन आम आदमी पार्टी की ओर से कोई बड़ा बयान इन सभी मसलों को लेकर अभी तक नहीं आया है। और जब आम आदमी पार्टी अगर हिमाचल प्रदेश में अपना अस्तित्व बनाना चाहती है तो उन्हें इस बात को हिमाचल प्रदेश की जनता और ये जो नेता हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं, इन नेताओं से प्रदेश जब पूछेगा तो इनके पास इन सवालों का जवाब भी होना ज़रूरी है कि पंजाब के मसले हिमाचल प्रदेश में अगर घर कर गए तो प्रदेश में कहीं ना कहीं अशांति भी हो सकती है। इतना ही नहीं, आम आदमी पार्टी के साथ बातचीत में प्रदेश के एक बड़े नेता कहते हैं कि फिलहाल सिर्फ एक ही टारगेट इनका है कि छह तारीख की रैली में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शामिल किया जाए। और इसी के साथ जब इन बड़े नेताओं ने कहा कि हमारी बात अरविंद केजरीवाल से करवाई जाए, तो इस मुद्दे पर जो हिमाचल के प्रभारी या फिर जो टीम हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी के लिए काम कर रही हैं, ये लोग पीछे हट जाते हैं। ऐसे में पार्टी की विचारधारा और पार्टी की जो ईमानदारी के प्रयास बताए जा रहे हैं, उसके ऊपर भी सवालिया निशान खड़े होते हैं। ऐसे में ये महत्वपूर्ण है कि उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी को कोई सीट नहीं मिली, गोवा में आम आदमी पार्टी को दो सीटें मिली, लेकिन वो दोनों विधायक बीजेपी में जाने की तैयारी में हैं। लेकिन अगर हम पंजाब को छोड़ दें तो बाकी कहीं भी पार्टी अपना वजूद नहीं दिखा पाई है। ऐसे में हिमाचल प्रदेश का दौरा है जो कि बहुत से सवाल केजरीवाल से भी हिमाचल प्रदेश की जनता को पूछने हैं। हिमाचल का मीडिया भी जानना चाहता है कि पंजाब में जो माहौल आम आदमी पार्टी के बनने के बाद एकदम से बना था, उस माहौल में उनका क्या बयान आया है। आम आदमी पार्टी के नेताओं ने हिमाचल प्रदेश में आकर क्या स्पष्टीकरण दिया। गुरपतवंत सिंह पन्नू ने हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री को धमकी दी थी कि उसके ऊपर किस नेता ने निंदा की, ये बहुत बड़ा सवाल है जो हिमाचल प्रदेश की जनता के जहन में है, क्योंकि शांत प्रदेश में अशांति हो इसे प्रदेश का शायद ही कोई नागरिक चाहता है। और इसी के साथ जो लोग इस दौर में आम आदमी पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं, जबकि अभी तक आम आदमी पार्टी का कोई बयान इन मसलों को लेकर नहीं आया है, तो क्या हिमाचल फ्री बिजली और पानी के चक्कर में अपनी शांति को भंग करवा लेगा? ये उससे भी एक बड़ा सवाल है। इसका जवाब अरविंद केजरीवाल क्या देंगे, इसके ऊपर हिमाचल प्रदेश की निगाहें और जो नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं वो क्या कहेंगे, इस पर टिकी हुई हैं।